नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल True Fact Teaching में आपका श्वागत है आज कहा मारा विशा है होमेपैथी के द्वारा नेंद के रोगों के चेकिस्सा Treatment of Sleepiness, Narcolapse, यानि नेंद सिहाती राना भाई होमेपैथी सबसे पहले हम आपसे अनुद करेंगे एक लिए आप मेरे चैनल को लाइक करें, सेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल पर दिमारा नहीं भूलें जिससे कि अमारा अगला वीडियो आपको दिमांतों से मिलता है होमेपैथी के द्वारा नेंद के रोगों के चेकिस्सा नेंद आने के रोग में विमिल ओस्दियों के पर्योग इस परकार किया जाता है अगर किसी द्यक्ति को हर समय नेंद आती रखती है और उसका मन यही करता है क징 मैं सोता ही रहूं तो विक्तृ इंड्रॉल ओस्दिय की 3 या 6 शक्ति देना लांभकाडी होता है एंटिम टॉट रोगी हर समय उंता सा रगता है। जैसे कि वरात को सुया ही नहीं, उगने के साथ ही उससे कमजोरी और पसीना भी बहुत आता है। उसका मन सिर्फ सोने ही सोने करता है। इस तरह के लक्षनों का धार पर रोगी को एंटिम टॉट आउस्दी की तीज सक्ति देने से फायदा मिलता है। ओपिया, रोगी को बहुत ज़्यादा गहरी नीन आना इतना ज़्यादा को उसका कान पर जोर-जोर से सुर बचाने के बाद भी उसके नीन नहीं तोटती। दीन के समय में भी रोगी काम करते हुए उंता रसा रहता है। इस प्रकार के लक्षनों में रोगी को ओपिया मौस्दे की तीज सक्तिय का सिवन करना अच्छा माना गया है। नक्स मौस्केटा रोगी को हर समय सिर्फ सोने का ही मंग करता रहता है रोगी को किसी भी तरह की पड़सानी हो जमीन आने लगती है जाकते हुए भी सपनों की दुनिया में खोए राना और बहुत गहरी नींद का आना ऐसे बख्षिनों में नक्स मौस्केटा और जी को सिक्स से थर्टी सकती देना काफी लाब दायक होता है लाइकोपोडियम रोगी को रात के समय भोजन करते ही नींद आजाने में लाइकोपोडियम होती देने से फायदा मिलता है को रात की समय भोज़ण करते ही नीन आने पर कोड़ियम की पुर टिन नीन आती रहती है लेकिन रात को सो नीधanka भाग राता है इस लक्षनों में सीने बेरी सॉस्दी को थिरीक समात्रा लाप्रद होती है। साइकलेमेंट रोगी को हर समय नीद की अवस्था में राना, पूरे दिन किसी काम को करने का मन नहीं करना, रात को नीद में विखासते राना, आज लक्षनों के अधार पर उसे साइकलेमेंट नहीं की तीन सक्ति देना ज्यादा लाप्रद पाया गया है। फासफुरस, रोगी को दीन में नीद आना, लेकि रात के समय बिल्कुल नीद नहीं आना, नीद में सपने आते रहना, नीद बेचैनी सी होना, उल्टी सी दे सपने आना, आधिलक्षनों में फासफुरस आउसली की तीस सक्ति का परयोग काफी लाफकाड़ी होता है। एथूजा मल्क लिया के बाद या उल्टी करने के बाद लोगी अपने को इतना कम्यूर महसूस करता है कि तुरंत ही उसनीन आ जाती है। ऐसे लक्षनों में लोगी को एथूजा उसनी को तीन से तीस सक्ति देना लाफप्रण माना गया है। हम अपने आगले वीडियो में विश्य माक्त पुन विश्या पर बत्फुल्या खायों के साथ आपके साहने प्रसूत होंगे। धन्यवाद।